सब्सक्राइब कीजिए induji ke remedies channel को और बेल आइकन प्रेस कीजिए रेगुलर लाइव रेमेडीज़ के लिए। नमस्कार, मैं हूं Indu Ahuja, crystal ball gazer, pendulum dowser, vastu expert और न्यूमरोलॉजिस्ट। आज मैं आपको बहुत ही अच्छे उपाय बताने वाली हूँ और ये बहुत ही अचूक और कारगर है। इसको अगर आप विश्वास के साथ करेंगे, देखिए सिर्फ ये एक उपाय से ही आपके जीवन में परिवर्तन आने लग जाएगा। बहुत ही आसान उपाय है। हाँ जी, मैं बात कर रही हूँ नमक के उपाय के बारे में। नमक जो कि आपके घर में इजीली अवेलेबल होता है, इसमें आप कोई भी नमक यूज़ कर सकते हैं। समुद्री नमक ले लें, काला नमक ले लें, सेंधा नमक ले लें, या नहीं हो तो लास्ट ऑप्शन आप खाने वाला नमक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जब भी आप नमक घर में इस्तेमाल करते हैं तो आपको इस चीज़ का ध्यान देना है कि हमेशा आप ग्लास कंटेनर का ही इस्तेमाल करें। कांच की बॉटल में ही आपको रखना चाहिए। प्लास्टिक की बॉटल और स्टील का कंटेनर आपको एकदम अवॉइड करना चाहिए। इसके बाद आपको ये भी चीज़ का ध्यान रखना है कि कभी भी गिल्ले चम्मच का आप इस्तेमाल ना करें। नमक आपका हमेशा सूखा रहना चाहिए, वो पानी ना छोड़ दे, इस बात का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। नमक आपका कभी भी ख़त्म नहीं होना चाहिए, हमेशा एक स्टॉक में आपका एक्स्ट्रा नमक रहना ही चाहिए, इस बात का आपको पूरा पूरा ध्यान रखना चाहिए। अब मैं आपको बताती हूँ कि नमक से रिलेटेड आप क्या-क्या उपाय कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपके घर में बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी है या आपके घर में कोई ऐसे लोग आ जाते हैं या इस तरह के कोई लोग आके गए हैं जिन्होंने कुछ नेगेटिविटी आपके घर में फैला दी है या बिना वजह ही आपके घर में क्लेश होता रहता है, अगर ऐसे में आपको क्या करना चाहिए कि एक कांच का कटोरा आप ले लें और उसमें सेंधा नमक या समुद्री नमक आप भर के रख दें और उसी नमक के अंदर आप आठ काली मिर्च, काली मिर्च के जो दाने होते हैं पूरे वाले दाने, वो आप उसमें छुपा के रख दें। इससे भी बेस्ट होता है टर्मोलिन स्टोन। टर्मोलिन स्टोन आपको इजीली ऑनलाइन या किसी भी क्रिस्टल की शॉप पे मिल जाएगा। अगर ये स्टोन आपको मिल जाए तो इसको नमक में अगर आप छुपा के रख दें तो वो सोने पे सुहागे जैसा काम। लेकिन टर्मोलिन स्टोन नहीं मिल पाता तो आप आठ काली मिर्च के दाने भी डाल के रख सकते हैं। पर इस बात का ध्यान रखना है कि हर पंद्रह दिन में आपको नमक और काली मिर्च को रिप्लेस करना है, चेंज करना है। पुराने वाले को आप अपने घर के डस्टबिन में डाल सकते हैं क्योंकि वो नेगेटिविटी को पुल कर रहा है। बात अगर आपके घर में कोई ऐसे मेंबर हैं या कोई बुज़ुर्ग हैं जो हमेशा बीमार रहते हैं, उनकी सेहत उनका साथ नहीं देती, तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए, एक कांच का ग्लास लेना चाहिए, उसमें आप पानी भर लें और नमक उसमें डाल दें।
रात भर आप उनके सिरहाने रख दें। नमक आप कितना भी डाल सकते हैं, कोई भी नमक आप डाल सकते हैं, जैसे कि मैंने शुरू में ही आपको बताया। और दूसरे दिन सुबह वो पानी को आप टॉयलेट में, बाथरूम में जाके फ्लश कर सकते हैं। अगर ये रोज़ आपके लिए करना पॉसिबल नहीं होता तो मैं दूसरा उपाय आपको बता देती हूँ। आपको क्या करना है, एक कांच का कटोरा आपको लेना है और उसके अंदर नमक का पूरी तरह से भर लें और उनके पास में ही कहीं सिरहाने या बेड के नीचे या पास में ही कहीं पे भी आप टेबल पे रख सकते हैं। और ये जो नमक है हर हफ्ते आपको चेंज करना है, वीकली वीकली, ये हमेशा आपको करते चले जाना है। तो जो नमक है आप उसको भी बाथरूम में फ्लश कर देंगे। अगला उपाय, अगर हस्बैंड वाइफ के रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, बिना वजह ही झगड़े होते रहते हैं, तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए कि थोड़ा सा नमक आपको अपने बेड के चारों ओर डाल देना चाहिए। शनिवार की रात को आप थोड़ा-थोड़ा छिड़क दें चारों कोनों में और दूसरे दिन आप उसको झाड़ू से साफ करके ले लें और सुबह उठते ही और उसको डस्टबिन में डाल दें। ऐसा आप हफ्ते में एक बार हर बार कर सकते हैं। इससे भी देखेंगे कि जो भी नेगेटिविटी है वो आपके जो रिलेशनशिप में थी वो पूरी तरह से दूर हो गई है। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं, उनको बहुत ज़्यादा नज़र लग जाती है, उन पे बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी आपको लगता है कि कैच कर जाती है या उनको बहुत ही बुरे बुरे डरावने सपने आते हैं, तो ऐसे में आपको क्या करना है, थोड़ा सा आप नमक अपनी मुट्ठी में ले लें और अपने बच्चे के ऊपर से सात बार वार लें। चाहिए तो आप उसको सीधा घुमा सकते हैं या उल्टा भी उसको वार सकते हैं, कैसे भी आप कर लें। और उसको केवल वॉश बेसिन में, जो बाथरूम का या टॉयलेट का जो वॉश बेसिन होता है, उसमें नल के नीचे आप उस नमक को वॉश आउट कर सकते हैं। ये कंटिन्यू आपको तीन दिन तक करना है। अगर सांझ के वक्त करेंगे तो वो सबसे बेस्ट होता है। शनिवार से आप इसकी शुरुआत कर सकते हैं, शनिवार, रविवार, सोमवार, इस तरीके से आप तीन दिन कंटिन्यू इसको कर सकते हैं। अगर घर में आपको या किसी बड़े मेंबर को बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी लग जाती है या आपको लगता है किसी ने black magic का इस्तेमाल किया है या आपको लगता है कि आपकी ऊर्जा बहुत ज़्यादा कमज़ोर होगी, आपको बहुत ज़्यादा हमेशा डर लगता है, तो ऐसे में आप क्या कर सकते हैं, खुद अपने हाथ में नमक ले लें और नमक लेने के बाद अपने ऊपर से तीन बार वार लें। चाहिए तो उसको क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज जैसे मर्जी आप उसको घुमा सकते हैं। और उसके बाद वारने के बाद आपके घर का जो टॉयलेट और जो फ्लश है उसके अंदर आप इसको फ्लश आउट कर लें। ये भी उपाय आपको कंटिन्यू तीन दिन तक करना है, शनिवार, रविवार, सोमवार और सांझ के वक्त करेंगे तो वो सबसे बेस्ट होगा। लेकिन इस बात का आपको ध्यान रखना है कि जब आप अपने ऊपर ये वारे तो उस वक्त आपको मन में ये बोलना है कि जिस किसी की भी नेगेटिविटी, नज़र या black magic मुझ पे है वो पूरी तरह से उतर जाए, चाहे वो रिश्तेदारों की हो, दोस्तों की हो, आस पड़ोस की हो या किसी की भी हो।
अब आपको नमक के बारे में और एक ज़बरदस्त उपाय बताने जा रही हूँ। जब भी आप किसी को नमक दें, स्पेशली अगर आपके घर के भी मेंबर या आपके घर में कोई गेस्ट आते हैं और आपको बोलते हैं कि नमक इसमें बहुत ज़्यादा कम है तो नमक दे दे, तो डायरेक्टली कभी भी किसी को नमक आप हाथ में ना दें। उसको आप एक कटोरे में चम्मच के साथ या ऐसे ही बॉटल उनके आगे रख दे, टेबल पे आप रख दे या किसी सरफेस पे आप रख दे और वो वहाँ से वो नमक ले सकते हैं। लेकिन डायरेक्टली कभी भी किसी को नमक आप हाथ में ना दें। अगर आप ऐसा करते हैं तो उससे आपस में झगड़े बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो ये चीज़ का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। अक्सर ऐसा माना जाता है कि घर के जो टॉयलेट्स होते हैं, जो बाथरूम्स होते हैं, उसमें सबसे ज़्यादा नेगेटिविटी होती है। तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए, कांच के कटोरे लेने चाहिए और उसमें नमक भर के कहीं पे भी आप उसको रख सकते हैं, जहाँ पे भी आपको स्पेस मिले। बस इस बात का आपको ध्यान देना है कि वहाँ पे पानी ना लगे। लेकिन अगर नमक गीला हो जाता है तो इमीडिएटली आप उसको रिप्लेस कर दें, उसको चेंज कर दें। पुराने वाले नमक को आपको क्या करना है, बाथरूम में फ्लश आउट कर देना है। वैसे तो इसको पंद्रह दिन आपको रखना चाहिए, लेकिन पंद्रह दिन से पहले अगर वो गीला हो जाए तो आपको इमीडिएटली उसको चेंज कर देना चाहिए। अगर आपको बहुत ज़्यादा किसी शत्रु से परेशानी है, आपको कोई बंदा बहुत ही ज़्यादा परेशान कर रहा है और आप चाहते कि अब आपको वो परेशान करना एकदम पूरी तरह से बंद कर दे, तो आज मैं आपको एक ज़बरदस्त उपाय बताने जा रही हूँ। इस उपाय को आप विश्वास के साथ कीजिएगा, आप बिल्कुल चिंता ना करें क्योंकि किसी तरह से कोई भी मैली विद्या नहीं है, तो सामने वाले व्यक्ति का कुछ भी बुरा नहीं होगा, लेकिन हाँ वो आपको परेशान करना ज़रूर बंद कर देगा। तो आपको क्या करना है, घर में जो भी आपके पास कोई भी प्लास्टिक का डब्बा या बॉटल या कांच की जो भी आपके पास अवेलेबल होगी, उसके अंदर आप क्या करें, थोड़ा सा सरसों का तेल आप भर दें, कितना भी क्वांटिटी का आप ले सकते हैं, और उसके अंदर आप काला नमक डाल दें। काला नमक अगर आपको उसकी डेली मिल जाती है तो सबसे बेस्ट। अगर आपको काले नमक का डेली वो पूरा टुकड़ा नहीं मिल पाता, डेली नहीं मिल पाती, तो आप उसका पाउडर फॉर्म भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सरसों के तेल में आपको काला नमक थोड़ा सा डालना है और आपको क्या करना है, एक अलग से पर्ची लेनी है, एक छोटा सा पेपर आप ले लें सफ़ेद रंग का, और उस पर काले रंग के पेन से आप उस शत्रु का या उस व्यक्ति का जिस जिससे आप चाहते हैं कि आपको छुटकारा मिले, उस व्यक्ति का आप नाम लिख लें। इस पर्ची को आप लपेट लें और उसके बाद उस बोतल में या डब्बे में आप डाल दें। डालने के बाद आप हाथ में होल्ड करें और ये मन में मनोकामना करें कि मैं इस व्यक्ति का, जो भी उस व्यक्ति का नाम है, आप नाम बोल दें कि मैं इसका किसी तरह से बुरा नहीं चाहता, लेकिन ये मुझे परेशान करना बंद कर दे। तो भगवान मैंने आपके ऊपर छोड़ा है, मैं पूरी तरह से सात्विक रास्ता ही अपना रहा हूँ या अपना रही हूँ, ऐसा आपको बोलना है। और पीपल के पेड़ के नीचे जाके इसको दबा के आना है। पीपल का पेड़ अगर नहीं है तो कोई भी आपके आसपास जो भी पेड़ होगा वहाँ पे आप इसको दबा के आ सकते हैं। वो भी नहीं है तो कहीं गार्डन में जाके आप केवल इसको मिट्टी में दबा के आ जाएं। मिट्टी में दबाने के बाद आप उसके ऊपर एक पत्थर रख दें। जो भी आसपास वहाँ पे कोई भी एक पत्थर पड़ा होगा ना, वो पत्थर आप रख दें। ये उपाय केवल आपको एक ही दिन करना है और शनिवार वाले दिन करना है। जैसे ही आप ये उपाय करेंगे देखिए परिवर्तन आ जाएगा। तो कैसे लगा मेरा ये वीडियो मुझे ज़रूर से बताइएगा कमेंट सेक्शन में। ज़्यादा से ज़्यादा आप इसको शेयर कीजिएगा ताकि बाकी लोगों की भी मदद हो पाए। और हाँ, आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं और फेसबुक पे अब मैंने लाइव आना भी शुरू कर दिया है, तो वहाँ पे भी मेरा शो आप ज़रूर देखिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप अपना पूरा पूरा ध्यान रखिएगा। I wish you all the best, God bless you. नमस्कार।